यार बोलिंग के लिए न मैं एक चीज करूँगा यह बस उनकों का हाड है यह पाकिसानी टीम को जाए पहना दें बस सतरा साल पुराना जो रिकॉर्ड था वो तूट गया है इसकी वज़ा से वो बाव वूलोर मारा गया था दो हजाए दो हजाए उसने शर्म खाली लेकिन पाकिसान करिकर बोर्ड को और हमारी टीम को शर्म नहीं आ रही है हम किस से मैच आ रहे हैं आरिलैंट से और आप इस टी लिखा रहे हैं और यह आईलेंट से जीज नहीं सकते हैं आईलेंट से तोके रखे दिया एक आफरी अवर में इसको अच्छा खासा टार्गिट होता है जिसको मार्जन अच्छा खासा था इन्से वो नोका नहीं गया उन्हों ने वो चीज़ करके दिखा दिया और ये अबर आजम आया जी कप्तानों के कप्तान जिसको हमने पूरी दुनिया का कहते हैं जी यह बेस्ट गैस्मैल है उसने क्या किया है फोटी थ्री बोल्स पे आप 57 रंस कर रहे हो पूरा मैई तो आप खा गए हो जब मारने का टाइम आया आपने क्याई दे के बाई रहा गए ह करें थ्री जी तरो आप खाले है जो अबर आप खाले हम लोगं लोगिए इस दोर में बंगलादिश की टीम कें बहुर लोग लोग लेवल की टीम पहाते थे है इस ताम वही उसी दरजे पर खड़ी है आइलैंड की टीम, अगर इसी लेवल पर आपकर कोई बात ना है, मैं अबना स्कोर करूँ है, मैं निकल जाओ यहां से, थीक है, टीटवटी की की वाद करें, वल्ली का भी बात करें, आपनी तरफ से बहुत बगडी टीम खला रहे हैं चले बात करें आजम खान कि आजम खान को देख लें के आजम खान एक बडा अच्छा बैटस्टमेन नहीं किस लेवल का बैटस्टमेटन है सिर्फ ऑफ सी लीगो बैटस्टमेन आज तो पियार कि प्यार वाला सीन गहीं है अब हमने यानि के यह टीवी बगार रहे हैं कि जब भी यह मैच हार जाँ हम अपने टीवी तोड़े हम अपना नुक्सान करने के लिए कोई प्यार नहीं है भई हम मैट ठीक है हमें प्लेयर से प्यार है लेकिन इस हद तक प्यार है कि आप परफॉर्म भी करो हम इतना इन्व क्शहान की बॉलिंग की बोलिंगा कि nochmal कि नासीम है जारा है यह फ्रीडी है उसको लेके आए चलें मांते हैं उसका बोलेह है नसीम शायव भी किसी नगाम की इसकी performance रहा शिदाप उसको इन्हों लाडला बनाया वे पता नहीं क्या समझगा उसको एक किसी नगाम की performance से ना बैटंग में ना बोलिंग में पोर सको नाइब गवतान बनाया है मेरे खाल इनको फारी करना चाहिए जो यंग स्टेंस है जो मीनत करने वाले लड़के उनको लेके आना चाहिए नहीं तो जिस मैज में यह पहली दूसरी बॉल में तीजरी बॉल में हाद छटी बॉल पर यह बंदा आउट होता है इस बंदे का कोई लावल नहीं मलगे यह इं तीटवंडी रैंकिंगे साथ तेज खेलना है और इसने हथ 35-40 स्कोर करके इसने आउट हो जाना है उसने कोई अबनी 15 देखनी करके आउट हो जाना है रिजवान की बात कर लें रिजवान साथ तो आते हैं वो पिछ भाइख खड़े हो जाते हैं और देखते हैं कि मैं अगर बैटिंग को देखा जाए महमर रिजवान और साइम यूव आए है चलो बैटला को होगी रिजवान के साथ उसका ट्रैक हिस्टी देखा जिए रिजवान बहुत अच्छा बैट्समैन है लेकिन वो अनलकी वो आउट हो गया जल्दी फिर इसके बाद बाबर आजम आ आपको टीम को लेकर जलते ना फिर उसके बाद आम देखते हैं फाहर जमान को जिसको हमने बहुत सर पे चड़ाया हुआ उसने क्या किया है ठारा बोल पे बीस रंस शरम आनी चाहिए यार ऐसी बैटिंग लाइन को अगर इफ्ताहार ना होता हो तो मैं सम्झे यह वन ट्व इस इसने फिचर को आप इसको कप्तान बनाने जा रहे हो यार उसामा मीर उसका आप पी एसल देखो पी एसल में इसकी क्या पर्फॉमस्सी उसके लास्ट जो हमारी यह टूनमेंट था किया नाम है निजिलान के साथ उसमे भी आपको उसमा मीर नहीं से हारा दिया और आप इसको तरजी दे रहे हो शिदाब पे और आप कहरें जी शिदाब उससे बैटर है देख लिए शिदाब ने फिफ्टी रंस फिफ्टी फोर रंस दी आई थिंक फोर ओर में कोई कोई भी इसको विगड़ नहीं मिली और उसकी वज़े से हम मैच आ रहे हैं और यह मुझे इन बंदों को आरमी का कैम लेने के बावजुद इनकी इतनी घंडी हाला था यह अग्र आरमी का कैम बनाओ तों मेरे खाल से एकर यह 2002 में करते इननों वह करते इन वह भी खाल करना था मेरे क्लों पू पहले दो ने बोल के सान दो पहले दो ऑबर करवा दो तो वह बड़ा तेज कर लो अच्छा का एक अधिकर निकाल लेता है और उसकी वाश हो ही ने देखने वाली होती है उसके बास बंदे की स्पीड देख ले आये लैंड की टीम को उसने इतना होला लिया हुआ था कि इसकी स पाकिसन की को सार्फेक स्थेक. पाकिसनने बोन है he पाकिसनना लेना साल ले उन्यां क्या है पे वन हमेंक साल वजानते ही बोहां गया है दो बंदो रर चोला हो गया है एक दो बंदो बेन चलीम नहीं चलेगी बाभर 50 करिए हैं ना उने के काबल है 40-40 बोले खिलने और 50 स्कोर गिये ये कोई स्कोर नहीं है टीड वंडी में ये तो कम अगम वंडे का स्कोर है इसको कम अगम तीस बोलों पे 50 होनी चाहिए अगर इस टीम से जोने हारना है तो ये वर्ल्ड कप में क्या करेंगे इंडिया क्या है तो ये मेरे खाल से इंडिया का मगाबला होगा ये टीम की साथ जाते धे है तो इंडिया कैसे हमें मारेगा मेरे ख्याल से 99 पर्शेंट नीया की पाकिसान जीते हैं मेरे ख्याल से इनके मोद पर तमाचें मारें गों ऐसी बोलिंग ऐसी बैडिंग लेके जाएंगे उनके मुहम्मद सिराज परफॉरमस दिखा रहे हैं मेरे गाल जिनके मुँपे तमाचे में गवारेंगे वो इनको पूरी दुनिया में जलील करेंगे आमीर के लावर इसे वोलिंग नहीं होनी आमीर आकर प्रेशर डालना प्लेयर्स पे तभी बोलिंग अपनी विक्र निकाल लेंगे यार इंडिया की बैटिन लाई को पकटना अगर आप अमीर को खिलाते हो ना फिर आपको फोड़ा सा मिल जाएगे एज एज मिलेगा आप जहीत नहीं सकते हो इंडिया से इंडिया की टेम बहुत उपर आप से आप उनको टेच भी नहीं कर सकते हो सतरा साल पुराना जो रिकॉर्ड था वो टूड़ गया है इसकी वज़ा से वह बाव वूलोर मारा गया था दोजार साथ में उसने शर्म खाली लेकिन क्रिकट बॉर्ड को और हमारी टीम को शर्म नहीं आ रही हम किस से मैच आ रहे हैं आर्लैंट से और आप इस टीम के साथ व वर्ड काप जीतोगे शर्म आनी चाहिए हमारी क्रिकट असूसियेशन को और क्रिकट टीम सारे प्लेयर को शर्म आनी चाहिए